Hello everyone, welcome to Study Tube. बढ़ेंगे हम लोग इस सीरीज में आगे और करेंगे इस वीडियो में इस सीरीज का सेट नंबर 49। इस सीरीज के अंदर आने वाले हर वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा। ये टेलीग्राम ये टेलीग्राम चैनल का आईडी है। आप इस आईडी के माध्यम से या फिर इस क्यूआर कोड को स्कैन करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो। अब हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं और करते हैं प्रश्नों को। एचसीएल घोल का पीएच 4 है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, उसके घोल का पीएच 4 है। घोल की मोलैरिटी, घोल की मोलैरिटी निम्नलिखित में से क्या है? अब ये सवाल जो है बीपीएससी असिस्टेंट 2023 में पूछा गया था 28 अप्रैल को। आउट ऑफ सिलेबस सवाल है, पूरी तरह से सिलेबस से बाहर का सवाल है। ऐसा होता ही है, हर एग्जाम में एक से दो सवाल ऐसे आ ही जाते हैं जिनका सिलेबस से कोई लेना देना नहीं होता है। ये सवाल उसी में से एक है। है तो आसान सवाल, लेकिन ये सिलेबस से बाहर का सवाल है। मोलैरिटी, मोलैरिटी बराबर होता है 10 पे पावर माइनस पी एच, 10 पे पावर माइनस पी एच। तो 10 पे पावर माइनस चार हो जाएगा क्योंकि पी एच 4 है, और ये हो जाएगा हमारा आंसर, ए हमारा आंसर। निम्नलिखित में से गुथे आटे के फूलने का क्या कारण है? इसके पीछे कारण है कार्बन डाइऑक्साइड का उत्पादन। जब खमीर को आटे के साथ मिलाया जाता है तो ये आटे में मौजूद शर्करा यानी कि कार्बोहाइड्रेट का फर्मेंटेशन होता है, और फर्मेंटेशन में आपने पढ़ा होगा कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस का उत्सर्जन होता है, साथ में अल्कोहल भी बनता है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्सर्जित होती है। तो अल्कोहल तो एवोपरेट कर जाता है, वाष्पीकृत हो जाता है वो, और कार्बन डाइऑक्साइड गैस के कारण क्या है कि ये जो आटा है ये फूल जाता है और हल्का हो जाता है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन हाथियों के बारे में सत्य है? यह सवाल जो है कई सारे एग्जामों में पूछा गया हुआ है, इस एग्जाम में भी पूछा गया था। तो बी ऑप्शन जो है हमारा सही है। 3 महीने के हाथी का बच्चा आमतौर पर लगभग 2 क्विंटल वजन का होता है। 3 महीने का ही है मात्र हाथी का बच्चा और वेट 200 केजी। यहाँ वेट का मतलब जो है द्रव्यमान है, मास है, ठीक है, बल मत समझना। 2 क्विंटल 200 केजी तक का होता है। मानव आंख में फोकस दूरी का परिवर्तन निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? फोकस दूरी का जो परिवर्तन होता है निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? जब हम दूर की वस्तु को देखते हैं तो जो नेत्र लेंस है उसकी फोकस दूरी बढ़ जाती है और वस्तु हमें साफ-साफ दिखती है। जब नज़दीक की वस्तु देखते हैं तो फोकस दूरी घट जाती है और वस्तु हमें साफ-साफ दिखती है। तो ये जो फोकस दूरी का बढ़ना है घटना है किसके मदद से होता है? ये होता है सिलियरी मसल की मदद से, ठीक है। ये सिलियरी मसल की मदद से, सिलियरी मसल जो होती है वो लेंस को पकड़ के रखती है। जब ये संकुचित होती है तो लेंस मोटा हो जाता है, जब ये शिथिल होती है, बोल सकते हो कि रिलैक्स करती है, तब लेंस पतला हो जाता है। और यही लेंस के मोटा होने से पतला होने से फोकस दूरी में परिवर्तन होता है, या फिर बोल सकते हो कि वस्तु दूरी के हिसाब से फोकस दूरी में परिवर्तन होता है, ताकि हम वस्तु को साफ साफ देख पाएँ। तो डी हमारा यहाँ पर आंसर हो जाएगा।
जब प्रकाश हमारे आंखों पर टकराता है तो सबसे पहले कहाँ पर टकराता है? कॉर्निया पर। कॉर्निया पर प्रकाश का अपवर्तन जो है सबसे ज़्यादा होता है और हमारे आंखों के भीतर प्रकाश की कितनी मात्रा जाएगी ये नियंत्रित होता है प्यूपिल के द्वारा, पुतली के द्वारा, और ये पुतली के साइज को कंट्रोल करता है ये परितारिका। नेत्रदान में जो दान दिया जाता है वो कॉर्निया होता है और जो आंखें हैं, जो वाइट कलर का पार्ट है उसे हम स्क्लेरा बोलते हैं और ये अपारदर्शी होता है। स्क्लेरा ये अपारदर्शी होता है। आंखों के भीतर जो प्रतिबिंब बनता है जहां पर, उसे हम लोग रेटिना बोलते हैं। रेटिना पर प्रतिबिंब का निर्माण होता है। निम्नलिखित में से किस कारण से भूमिगत जल की कमी नहीं होगी? जो ग्राउंड वाटर है उसमें कमी नहीं होगी। तो इन चारों में जो सबसे हमारा बेस्ट आंसर है वो है बी। वन रोपण, जितने ज़्यादा पेड़ पौधे होंगे, जितने जंगल होंगे, वर्षा कराने में वो उतने ही ज़्यादा सहायक होते हैं। और ज़्यादा पेड़ पौधे होते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा पानी को जो है वो रोक करके रखते हैं। अगर वर्षा होती है तो जल को वो ज़्यादा से ज़्यादा रोक करके रखते हैं। उस जल का बहुत बड़ा भाग जो है धीरे धीरे रिस करके भूमि में चला जाता है। तो बी हमारा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर है। बाकी ये सारे जो है ग्राउंड वाटर को कम करते हैं। वायु प्रदूषण का प्रभाव प्रायः निम्नलिखित में से किस पर पाया जाता है? पाने को तो जड़, फूल, पत्ती, तना सभी पर पाया जा सकता है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो पाया जाएगा वो तो पत्ती पर पाया जाएगा। पत्ती, पत्तियों की संख्या अधिक होती है, सरफेस एरिया ज़्यादा होता है, और सबसे बड़ी बात पत्तियों से ही क्या होता है कि ज़्यादातर गैसों का आदान प्रदान होता है, वाष्पोत्सर्जन होता है, जो कि सब वायु से आते हैं और वायु में ही जाते हैं। तो अगर वायु प्रदूषण होगा तो सबसे ज़्यादा जो उसका प्रभाव है वो पत्तियों पर ही पड़ेगा। तो सी हमारा आंसर हो जाएगा। प्रथम जीन परिवर्तन का पैदा किया हुआ पौधा कौन सा है? पहला जीन परिवर्तन का पैदा किया हुआ पौधा यानी कि अनुवांशिक रूप से रूपांतरित पहला पौधा कौन सा है? तो यह है तंबाकू। अगर हम पूरे वर्ल्ड में बात करें तो तंबाकू है, अगर हम भारत में बात करें तो ये बीटी ब्रिंजल है, लेकिन बीटी ब्रिंजल को बाद में बैन कर दिया गया क्योंकि इसका जो है बुरा प्रभाव देखा गया मनुष्य के हेल्थ पे। व्यावसायिक रूप से जारी पहला अनुवांशिक रूप से रूपांतरित पौधा था बीटी कपास। पृथ्वी की तुलना में चंद्रमा की सतह पर, पृथ्वी की तुलना में चंद्रमा की सतह पर क्या होगा? वस्तु का द्रव्यमान और भार दोनों कम हो जाते हैं, गलत हो जाएगा। चंद्रमा पर जाएंगे तो भार कम हो जाएगा लेकिन द्रव्यमान में कोई परिवर्तन नहीं होगा। वस्तु का द्रव्यमान स्थिर रहता है और केवल भार कम हो जाता है, तो ये सही है। कितना भार कम हो जाता है? तो पृथ्वी पर जो भार है इसका हो जाएगा एक बटा में छः मून पे, सॉरी ये उल्टा लिख दिया मैंने, मून पर जो चंद्रमा का भार है वो हो जाएगा जितना पृथ्वी पर है उसका एक बट्टा छः। तो इसको काट दो, ये सही है। क्यों? क्योंकि जी का जो मान है मून के सतह पर वो पृथ्वी पर के पृथ्वी के सतह पर जो जी का मान है उसका एक बट्टा छः है, यही कारण है। बाकी जो द्रव्यमान है इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है, चाहे आप यूनिवर्स में कहीं पर भी चले जाओ। हमारे शरीर के, इसको काट दो, हमारे शरीर का अधिकतर हिस्सा निम्नलिखित से बना होता है। हमारे शरीर का अधिकतर हिस्सा बना होता है पानी से। हमारे बॉडी में पानी जो है वो पैंसठ से सत्तर प्रतिशत है।
विदेश जिनमें पॉलिश युक्त चावल मुख्य भोजन है, वहाँ के लोग सामान्यतः किस बीमारी से ग्रसित हो जाते हैं? पॉलिश युक्त चावल, जो चावल होता है उसके ऊपर उसके ऊपर जो है पॉलिश चढ़ा दिया जाता है, या फिर बोल सकते हो उसके ऊपर की जो परत होती है उसको हटा दिया जाता है। हटाने के साथ क्या होता है, कई सारे न्यूट्रिएंट्स और विटामिन्स होते हैं वो भी वहाँ से रिमूव हो जाते हैं। तो ज़्यादातर देखा गया है कि जो विटामिन बी वन है उसकी कमी हो जाती है पॉलिश युक्त चावल में। ऊपर के परत को हटाने के कारण जो है विटामिन बी वन की कमी हो जाती है। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम थायमीन है, इसके कमी से बेरी बेरी रोग होता है। तो बेरी बेरी हमारा आंसर हो जाएगा। विटामिन बी थ्री की कमी से पेलेग्रा रोग होता है। विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम नियासिन है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है। विटामिन डी की कमी से बच्चों में सूखा रोग यानी कि रिकेट्स होता है और वयस्कों में ऑस्टियोमलेशिया रोग होता है। इन दोनों में ही हड्डियां जो है कमजोर हो जाती हैं। आइंस्टीन को अपना नोबेल पुरस्कार मिला सापेक्षता के सिद्धांत के लिए। गलत हो जाएगा। सापेक्षता के सिद्धांत की खोज तो आइंस्टीन ने की, बट इनको इस कारण से नोबेल प्राइज नहीं मिला था। न्यूट्रॉन की खोज के लिए, न्यूट्रॉन की खोज तो इन्होंने की ही नहीं, ये भी नहीं होगा। गुरुत्वाकर्षण सिद्धांत के लिए गुरुत्वाकर्षण का नियम न्यूटन ने दिया था, तो ये भी नहीं होगा। तो इनमें से कोई नहीं हमारा आंसर होगा। प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज के लिए अल्बर्ट आइंस्टीन को 1921 में भौतिक में भौतिकी में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। 1932 में जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की थी। गुरुत्वाकर्षण का नियम न्यूटन ने दिया था, सापेक्षता का सिद्धांत आइंस्टीन ने दिया था, लेकिन नोबेल प्राइज इस कारण से इनको नहीं मिला था। एक अश्व शक्ति बराबर है एक हॉर्स पावर, ये बराबर है 746 वाट के, तो हमारा आंसर डी हो जाएगा। पेट्रोलियम उद्योग में मुख्य शुद्धिकरण या फिर पृथक्करण अलग करने की कार्यविधि है, तो ये होता है फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, आंशिक आसवन या फिर प्रभाजी आसवन बोल दो, इंग्लिश में बोलते हैं फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। क्रोमेटोग्राफी का उपयोग देखो किसमें होता है, डाई में रंग को पृथक करने में। जो डाई होता है उसमें एक से अधिक रंग होते हैं, तो उन सारे रंगों को अलग करने में, प्राकृतिक रंगों से पिगमेंट को अलग करने में, रक्त से नशीले पदार्थों को अलग करने में। आसवन या फिर वाष्प आसवन जो यहाँ पर है सी में, दो घुलनशील द्रवों को अलग करने के लिए आसवन विधि का प्रयोग किया जाता है। दो घुलनशील द्रवों को अलग करने के लिए आसवन विधि का प्रयोग किया जाता है और ये दोनों जो द्रव होते हैं इसके बीच जो बॉइलिंग पॉइंट होता है उसमें अंतर काफ़ी ज़्यादा होता है, 25 केल्विन से या फिर 25 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा का अंतर होता है। और मान लो 25 केल्विन से या फिर 25 डिग्री सेल्सियस से कम का अंतर है, तब हम प्रभाजी आसवन विधि का प्रयोग करते हैं या फिर आंशिक आसवन विधि का प्रयोग करते हैं। प्रभाजी आसवन विधि का प्रयोग जो है ये वायु से विभिन्न गैसों को अलग करने में, पेट्रोलियम उत्पाद से विभिन्न घटकों को अलग करने में प्रभाजी आसवन विधि का प्रयोग किया जाता है। पेट्रोलियम उत्पाद से विभिन्न घटकों को अलग करना ही क्या है, शुद्धिकरण है, तो इसमें प्रभाजी आसवन विधि का प्रयोग किया जाता है। तो हमारा आंसर यहाँ पर जो है आंशिक आसवन, ये बिल्कुल सही है।
जिप्सम को गर्म करके एक रासायनिक यौगिक एक्स तैयार किया जाता है। यह एक सफ़ेद चूर्ण है और इसका उपयोग अग्निरोधी पदार्थ के रूप में होता है, फायर रेजिस्टेंट पदार्थ के रूप में होता है। तो जिप्सम को गर्म करके, जिप्सम को गर्म किया जाता है 373 केल्विन पर, तब प्लास्टर ऑफ पेरिस बनता है। सी हमारा right answer. Plaster of Paris gypsum को गर्म करने पर इसका रासायनिक सूत्र ये होता है। कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट इसका रासायनिक नाम है। सोडियम हाइड्रोक्साइड जिसे हम लोग कास्टिक सोडा भी बोलते हैं, धावन सोडा यानी कि sodium carbonate decahydrate, baking soda यानी कि सोडियम बाइकार्बोनेट। और जिप्सम का रासायनिक सूत्र होता है कैल्शियम, रासायनिक सूत्र होता है C S O four dot two H two. तो जब इसी जिप्सम को 373 केल्विन पर गर्म किया जाता है तो प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त होता है, जो कि सफ़ेद चूर्ण है। निम्नलिखित में से किस जीव समूह पर्यावरण को स्वच्छ रखने में सहायक है? पर्यावरण का सफाई कर्मी या फिर प्रकृति का सफाई कर्मी इसे कहा जाता है। ये होते हैं अपघटक, और अपघटक में मुख्य रूप से जाने जाते हैं बैक्टीरिया और फंजाई। डी हमारा आंसर। जीवाणु और कवक को हम लोग क्या बोलते हैं? डिकम्पोजर भी बोलते हैं, अपघटक भी बोलते हैं। श्वसन की इनमें से किस अभिक्रिया में ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है? कौन से टाइप के रेस्पिरेशन में ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है? तो पायरुवेट के कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और ऊर्जा में रूपांतरण के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है माइटोकॉन्ड्रिया में। देखो ग्लूकोज से पायरुवेट बनने में तो ऑक्सीजन नहीं चाहिए, लेकिन पायरुवेट से ये ऊर्जा को निकालने में ऑक्सीजन चाहिए और साथ में ये सह उत्पाद के रूप में बनते हैं। तो ये हमारा आंसर। पायरुवेट के एथेनॉल में रूपांतरण, जो अभी आपने देखा था थोड़ी देर पहले, जो आटा वाला सवाल था कि आटा फूल जाता है कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन के कारण, वहाँ पर यही होता है। जो शर्करा होता है वो पायरुवेट में कन्वर्ट होता है, फिर पायरुवेट जो है एथेनॉल में रूपांतरित होता है और यहीं पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस का उत्सर्जन भी होता है। तो ये फर्मेंटेशन होता है। यहाँ पर जो ऑक्सीजन है वो या तो अनुपस्थित होती है या फिर बोल सकते हो कि अपर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन जो है यहाँ पर होती है। तो यही अपने आप में क्या है कि फर्मेंटेशन होता है। ईस्ट के अंदर जो है यह वाली अभिक्रिया होती है, ग्लूकोज से पायरुवेट और पायरुवेट से एथेनॉल प्लस कार्बन डाइऑक्साइड, उसी को हम लोग फर्मेंटेशन भी बोलते हैं, अल्कोहलिक फर्मेंटेशन, अल्कोहलिक किण्वन। और ग्लूकोज के पायरुवेट में रूपांतरण, इसके लिए ऑक्सीजन जो है नहीं चाहिए होता है और ये कोशिका द्रव्य में होता है। ये भी कोशिका द्रव्य में होता है, ये जो बी है, लेकिन ये जो है ए, ये माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, ये माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। ए हमारा आंसर। क्लोर एल्कली प्रक्रिया में तीन उत्पाद, जो क्लोर क्षारीय प्रक्रिया होता है या फिर क्लोर एल्कली प्रक्रिया होता है, उसमें तीन उत्पाद कौन कौन से बनते हैं? तो क्या होता है इसमें, जो ब्राइन हम बोलते हैं यानी कि लवणीय जल, NaCl, वो भी जलीय विलयन। इसका जब वैद्युत अपघटन होता है तो तीन पदार्थ, तीन उत्पाद बनते हैं, क्लोरीन, हाइड्रोजन और कास्टिक सोडा।
तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? क्लोरीन, हाइड्रोजन और ये सोडियम हाइड्रोक्साइड। क्लोरीन है तो क्लोर आया है यहाँ पर, और ये की, और ये क्षार है, एल्कली है तो एल्कली आया है, क्लोर एल्कली प्रक्रिया। तो ये अपने आप में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण सवाल है, ये याद रखिएगा। निम्नलिखित अभिक्रिया में पी क्यू आर एस की पहचान कीजिए। पी क्यू आर एस की पहचान करना है तो कुछ नहीं, आपको यहाँ पर संतुलित करना है, और संतुलन भी काफ़ी आसान है, बस यहाँ पर पी के स्थान पर दो लिखना है। ए हमारा आंसर हो जाएगा। ये एकदम स्टार लगा लो, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। फेरस सल्फेट को गर्म करने पर, तापीय अपघटन करवाने पर फेरिक ऑक्साइड सॉलिड बनता है, सल्फर सल्फर डाइऑक्साइड गैस और सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस उत्सर्जित होती है। यदि एक आपतित प्रकाश किरण किसी अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र से गुजरती है तो आपतित किरण और परावर्तित किरण के बीच बनने वाला कोण डैश के बराबर होगा। प्रकाश किरण वक्रता केंद्र से गुजरती है तो क्या होता है? दर्पण पर लंबवत होती है तो उसी पाथ पर लौट जाएगी, तो दोनों के बीच एंगल जीरो डिग्री। दो क्रमागत समजातीय श्रेणी के सदस्यों के बीच आणविक द्रव्यमान में कितना अंतर होता है? कितना अंतर होता है? जैसे कि एल्केन है, एल्केन में जो क्रमागत समजातीय श्रेणी होंगे उसमें methane, ethane, propane, butane, pentane, तो कोई सा भी दो लगातार उठा लो तो उसके फॉर्मूला में तो सी एच टू का अंतर होता है। जैसे कि मीथेन है सी एच फोर और इसका अगला मेंबर होता है ethane C H three C H three, इन दोनों के फॉर्मूले में सी एच टू का अंतर है और सी एच टू का जो द्रव्यमान है वो फोर्टीन होता है, तो बी हमारा आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। और जैसे जैसे हम लोग नीचे जाएंगे ना, methane, ethane, propane, butane, pentane, इस प्रकार से जैसे जैसे हम नीचे जाएंगे मॉलिक्यूलर मास बढ़ेगा, आणविक द्रव्यमान बढ़ेगा। आणविक द्रव्यमान बढ़ने से क्या होता है कि मेल्टिंग पॉइंट भी यहाँ पर बढ़ता है और बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ता है। किसी भी समजातीय श्रेणी में हम जैसे जैसे नीचे आएंगे आणविक द्रव्यमान बढ़ेगा, साथ में मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ेगा। प्रकाश की गति अधिकतम होती है। प्रकाश की गति और अपवर्तनांक में उल्टा रिलेशन होता है, तो जिस भी माध्यम का जो अपवर्तनांक है वो कम होगा, उसमें प्रकाश की गति जो है अधिक होगी। तो प्रकाश सबसे तेज चलती है निर्वात में, जबकि ध्वनि तो निर्वात में चलती ही नहीं है। निर्वात के लिए जो म्यू होता है वो वन होता है और वायु के लिए one point zero zero three होता है और जल के लिए होता है वन पॉइंट थ्री थ्री। पचास डिग्री सेल्सियस का मान फ़ारेनहाइट स्केल में है, तो फ़ारेनहाइट स्केल में कन्वर्ट करने के लिए डिग्री सेल्सियस को हमारे पास क्या फॉर्मूला है, F is equal to nine by five, nine by five C plus thirty two, यही है ना। तो नाइन बाई फाइव सी के जगह डालेंगे हम ये पचास प्लस ये बत्तीस, तो ये पाँच दहाई पचास, ये हो जाएगा हमारा नब्बे प्लस बत्तीस, एक सौ 122 डिग्री फ़ारेनहाइट में। बी हमारा आंसर। विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर आधारित है, यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे आधारित है। डायनेमो एंड ट्रांसफार्मर, दो एग्जाम्पल आपको ध्यान में रखने हैं कि ये दोनों जो है आधारित होते हैं विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर। डायनेमो या फिर आएगा जनरेटर, साथ में ट्रांसफार्मर। सीएफएल का पूर्ण रूप होता है। सीएफएल का इस्तेमाल जो हम लोग घरों में करते हैं लाइटिंग के लिए, अब हालांकि बहुत ही कम होता है, नहीं के बराबर होता है। सीएफएल का फुल फॉर्म होता था कॉम्पैक्ट फ्लोरेसेंट लैंप। हम लोग इस्तेमाल करते हैं आज के डेट में एलईडी, इसका फुल फॉर्म होता है light emitting diode, light emitting diode, और यह है सीएफएल कॉम्पैक्ट फ्लोरेसेंट लैंप। विद्युत मोटर का कौन सा भाग उसमें प्रवाहित धारा के प्रवाह की दिशा को उलट देता है? विद्युत मोटर, विद्युत मोटर में लगा होता है विभक्त वलय, स्प्लिट रिंग बोलते हैं। इसका काम होता है धारा के प्रवाह को उलटना। तो ये हमारा सेट नंबर 49 यहाँ पर समाप्त होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.